हेलो दोस्तों, कैसे आप सब। मैं Gulfam and welcome back to my channel. तो यार आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि हमारे keyboard Casio ctk 2550 में यहाँ लेफ्ट कॉर्नर पे देखें, यहाँ पर जो कीज़ मेंशन्ड है, यहाँ पर सबसे ऊपर लिखा गया है rhythm slash song bank controller, यानी यहाँ पर जितनी कीज़ दी गई इनका इस्तेमाल हम लोग इस कीबोर्ड के रिदम को या सॉन्ग बैंक को कंट्रोल करने के लिए करते हैं ना। तो यार इनमें जो स्टार्टिंग की बटन्स है, जैसे यहाँ पर रिपीट का यूज़, REW button का यूज़, FF button का यूज़, इनका यूज़ हमने पिछले वीडियोज़ में देख लिया है। जैसे इसका यूज हम लोग रिवाइंड करने के लिए करते हैं, इसका यूज हम लोग फॉरवर्ड करने के लिए करते हैं ना। लेकिन आज के इस वीडियो में हम देखेंगे कि ये जो ऊपर की तरफ लिखा गया, अगर यहाँ पर आप देखें तो यहाँ पर लिखा है नॉर्मल फिल इन और यहाँ दूसरे वाले पे ऊपर लिखा है वेरिएबल फिल इन। इन दोनों का मतलब क्या होता है, यानी इनसे इस कीबोर्ड में क्या चेंज आता है ना। अगर आपको ये बात पता है यार तब तो बहुत अच्छी बात, लेकिन अगर नहीं पता है तो ये पूरा वीडियो देखने के बाद आप ये समझ जाएंगे कि यहाँ पर जो ऊपर नॉर्मल फिल इन या वेरिएबल फिल इन लिखा है इन दोनों बटन पे, इसका क्या मतलब है ना। तो ये सारी चीज जानने के लिए जल्दी से अपने कीबोर्ड को ऑन कर लेते हैं। ऑन होते ही बाय डिफॉल्ट हमारे स्क्रीन पे देखिए ऐसा कुछ लिख के आ जाता है। अब यहाँ से कोई भी रिदम अगर हम लोग प्ले करें तो मैं आपको बजा के सुनाता हूँ, आप उसमें से निकलने वाले साउंड को थोड़ा ध्यान से सुनिएगा ना, क्योंकि वो जो साउंड आप सुनेंगे उसके बाद ये बटन दबाने से क्या चेंज आता है, उसी सेम साउंड में क्या बदलाव आता है, तब आप समझ पाएंगे कि इन दोनों बटनों का काम क्या है ना। अगर आप ध्यान से नहीं सुनेंगे तो वही सेम चीज बजता रहेगा, उसमें चेंज होता है लेकिन आप सुनेंगे नहीं ध्यान से तो समझ नहीं पाएंगे, तो कहेंगे यार क्या बता रहे हो, इसमें तो कोई चेंज नहीं हुआ ना। तो अपने कीबोर्ड में से रिदम बजाने के लिए हम लोग ए रिदम वाली बटन एक बार प्रेस करते हैं, इसको ऐसे ही देखिए, या डायरेक्टली ये स्टार्ट स्टॉप बटन को अगर हम लोग प्ले कर दें तो वो रिदम बजने लगता है, ठीक है। तो अब यहाँ से जैसे मैं इसको दबाता हूँ तो देखिए दबाते ही नॉर्मल, एकदम नॉर्मल कंडीशन में इसमें जो पहला रिदम होता है वो बजने लगेगा ना। सुनिएगा आप ध्यान से। तो नॉर्मल कंडीशन पे हमारा पहले नंबर का रिदम कुछ इस प्रकार से बजता है ना। लेकिन अब यहीं पर अगर हम इन दोनों में से किसी बटन को दबाते हैं तो देखिए क्या चेंज आता है ना। जैसे भी रिदम चलता रहेगा उसके बाद मैं ए बटन वेरिएबल फिल इन दबाऊंगा तो देखिएगा क्या हो जाएगा। तो आप चेंज समझ पा रहे होंगे कि ये वेरिएबल फिल इन दबाते ही अपना साउंड जो रिदम वन का सेम साउंड जो पहले बज रहा था वो काफ़ी चेंज हो गया ना, यानी इसमें और भी ढेर सारी चीज़ें ऐड होके बजने लगी ना। और जब इस बटन को हम लोग दबाते हैं तो स्क्रीन पे देखिए यहाँ पर वी लिख के आ जाता है ना, यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे वी लिखा हुआ है और इस कीबोर्ड में से निकलने वाला साउंड भी काफ़ी चेंज हो गया होता है ना। अब अगर यही बटन फिर से दबाएं तो देखिए क्या चेंज आता है।
तो आप समझ पा रहे होंगे जितनी बार मैं इस बटन को दबा रहा हूँ साउंड में कुछ तो चेंज आ रहा है ना। लेकिन अगर इसी को आप कंटिन्यू प्रेस किया रहा हूँ तो देखिए क्या चेंज आता है। तो शायद आपको इस बटन से होने वाले चेंज समझ में आ गए होंगे ना। यानी जब भी कोई रिदम बज रहा हो उसमें अगर हम उसमें थोड़ा सा उस रिदम को और अच्छे से बजाना चाहते हैं, उसमें फीलिंग्स ऐड करना चाहते हैं, तो ये वाला बटन दबा देंगे तो उसमें कुछ ना कुछ फीलिंग्स ऐड हो जाएंगे ना। अब अगर उसके बगल वाले बटन को देखा जाए तो उसको दबाने से क्या होता है एक बार देखिएगा। जैसे इसको दबाते देखिएगा रिदम तो चालू हो जाएगा, लेकिन किस प्रकार से चालू होगा देखिएगा। क्योंकि इस बटन के ऊपर लिखा हुआ है नॉर्मल, उसके नीचे लिखा हुआ है फिल इन, तो इसको दबाने से ना नॉर्मली रिदम बजता है, लेकिन फिर से एक बार दबाने पे कुछ ना कुछ फीलिंग्स ऐड हो जाता है ना। एक बार फिर से आप लोग ध्यान से देखिएगा इसको। तो आप देख रहे होंगे जब मैं इस बटन को फिर से दबा रहा हूँ तो स्क्रीन पे एक F लिखा हुआ आ रहा है ना। फिर से देखिएगा यहाँ पर जो N लिखा है इसके बगल में एक F लिखा हुआ आएगा ना। और जब स्क्रीन पे F लिख के आता है तब तक ए इफेक्ट रहता है, जब इफेक्ट खत्म हो जाता है तो वहाँ से F खत्म हो जाता है, या जब वहाँ से F खत्म हो जाता है तो इस रिदम में न्यूली एडेड इफेक्ट खत्म हो जाता है ना। तो यार आप ये बात समझ पा रहे होंगे कि जो नॉर्मल रिदम्स हम लोग बजाते हैं उसमें कितना चेंजेस आ जा रहे हैं ना इन दोनों बटन्स का यूज करके। अब चलिए अब इसी को मैं अगर तीन ताल पे दिखाऊं तो तीन ताल को एक बार नॉर्मली बजा के सुनते हैं कैसा साउंड आता है, फिर उसके बाद इन दोनों बटन्स को दबा के देखते हैं उसमें क्या चेंज आता है ना, तब शायद और आपको अच्छे से समझ में आए। तो तीन ताल लगाने के लिए हम अपने प्लस की को कंटिन्यू दबाते रहते हैं और ये देखिए 58 नंबर पे आ गया अपना तीन ताल। अब इसको नॉर्मली बजा के सुनते हैं, अभी तो बाय डिफॉल्ट नॉर्मल ही बजेगा, फिर मैं वेरिएबल फिल इन करके आपको सुनाऊंगा, ध्यान से आप सुनिएगा। ये तीन ताल का नॉर्मल ट्यून है ना। अब इसमें मैं वेरिएबल फिल इन लगाऊंगा, देखिएगा क्या चेंजेस आता है।
तो आप देख पा रहे होंगे कि अपने नॉर्मल कंडीशन से, अपने नॉर्मल ट्यून से तीन ताल कितना चेंज हो गया ये वाली वेरिएबल फिल इन बटन दबाते ही ना। फिर से चलिए इसमें कुछ चेंजेस इन्हीं दोनों बटनों से करके देखते हैं। आप मेरा हाथ देखिएगा मैं कौन सा बटन दबा रहा हूँ और उससे चेंज ऑब्जर्व करिएगा क्या चेंज हो रहा है ना। देखिए कंटिन्यू इसको दबाए रहने से कैसा साउंड निकल रहा है ना, यानी वेरिएबल और फिल इन दोनों साथ में हो जा रहा है तो कैसा साउंड निकल रहा है। तो यार आप देख रहे होंगे कि जो तीन ताल का रिदम चल रहा है उसमें इन दोनों बटन को दबाते ही कितना चेंजेस आ जा रहा है ना। अब इन चेंजेस का इस्तेमाल जब भी आप किसी गाने को चेंज कर रहे हैं, अंतरे से मुखड़ा बजा रहे हैं या कुछ भी बजा रहे हैं, जब आप रिदम को चेंज करना चाहते हैं या कट लगाना चाहते हैं कोई भी, तब इन दोनों का इस्तेमाल करके एक अच्छा सा साउंड, अच्छा सा म्यूजिक आप निकाल सकते हैं ना। अब शायद आपको ये बात समझ में आ गई होगी कि यहाँ पे जो नॉर्मल फिल इन लिखा है और वेरिएबल फिल इन लिखा है इसका क्या मतलब है ना। बेसिकली इन दोनों का इस्तेमाल हम लोग रिदम को या सॉन्ग बैंक को, अब यही सेम चीज़ यार हम लोग सॉन्ग बैंक में भी कर सकते हैं। जैसे कोई भी सॉन्ग बैंक का सॉन्ग चल रहा है तो उसमें इन बटन्स को ऑपरेट करेंगे ना तो सिमिलरली काम करेगा। अब आप उन चेंजेस को करके अपने keyboard में देख सकते हैं। सो I hope कि आपको ये सारी बातें समझ में आई हो। अगर इस पर कोई भी क्वेरी हो तो आप कमेंट बॉक्स में लिख के जरूर पूछें, मैं ज़रूर रिप्लाई देने की कोशिश करूँगा।